पास में भी सब इसी तरीके की चीजें चलती हैं। ये देखो ये बंदे बैठे हुए हैं, देखो मेरे को फिंगर दिखाई इस बंदे, अब देखो मेरे को देख रहा है पीछे की तरफ में। बेटा मैं नहीं जाने वाला यहाँ से, अब तेरे को ही निकलना पड़ेगा।
हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों को लेके चल रहा हूँ मेरे यहाँ का जो सबसे खतरनाक Area है वो दिखाने के लिए। और काफ़ी लोगों के कमेंट वगैरह आते रहते हैं, लोग बोलते हैं कि भाई क्या अमेरिका में भी इस तरीके के Area होते हैं जो कि मतलब सेफ ना हो, जहाँ पे मतलब लोगों को बाहर निकलते हुए डर लगता हो, चोरी चकारी होती हो। तो यार यहाँ पे काफ़ी सारे Area हैं अमेरिका के अंदर ऐसे, और मेरे यहाँ पे तो एक बहुत ही ज़्यादा खतरनाक Area है जिसको मतलब कि बोलते ही लोग हैं क्राइम हिल, मतलब उसका नाम ही क्राइम हिल रख दिया है। तो आप लोग को दिखाता हूँ।
लो भाई पहले दर्शन कर लो इन महाशय जी के। इन महाशय जी ने पूरी टक्कर दी है इंडिया वालों को। कैसे दे रहे हैं इंडिया वाले भाई नंबर वन है जुगाड़ में, मानते हो नहीं मानते हो भैया कमेंट करके बताओ। पूरी दुनिया जानती है इंडिया वाले नंबर वन है जुगाड़ में, बट ये बंदे ने इंडिया वालों से भी तगड़ा जुगाड़ किया है। नई गाड़ी के ऊपर कंबल वंबल रख के इतना भारी फर्नीचर रखा है और उसको खाली एक रोप से बांधा हुआ है। ये कभी भी फर्नीचर गिर सकता है। मुझे भैया लाइन चेंज करनी पड़ेगी, नहीं तो मेरी गाड़ी तो यहीं पर ही ठुक जाएगी। जो मैं आप लोगों को Area बता रहा हूँ, जो क्राइम हिल Area बोलते हैं, वो यहाँ से पाँच मिनट की दूरी पे है। बट उससे पहले आप लोग को ये Area दिखाता हूँ, उसके आसपास में भी सब इसी तरीके की चीज़ें चलती हैं। ये देखो ये बंदे बैठे हुए हैं, पूरा इन्होंने रास्ता यहाँ पे घेरा हुआ है और कुछ इनमें से होमलेस हैं, कुछ होमलेस नहीं है। और जो होमलेस नहीं है वो मैं आप लोग को बताता हूँ यहाँ पे क्या क्या करते हैं। सड़क पे से अगर आप पैदल यहाँ से निकलोगे या पेट्रोल पंप, गैस स्टेशन जो भी है यहाँ पे, या खाने पीने अंदर जाओगे तो ये बंदे आपको परेशान करेंगे ही करेंगे। एक दो बार मेरे साथ एक्सीडेंट हो चुके हैं ऐसे, तो वो मैं आप लोग को बताता हूँ कि इन्होंने मेरे साथ क्या किया था। बट फिलहाल इन पहले इन बंदों को आप लोग को दिखाता हूँ। और ये नहीं है कि यहाँ पे सिर्फ ये काले बंदे बैठे हुए हैं, वो देखो यहाँ पे गोरा भी बैठा हुआ है, यहाँ पे हिस्पैनिक भी, सब लोग दिखेंगे। एक बार मैं यहाँ पे गलती से पेट्रोल भराने के लिए रुक गया और जब मैं पेट्रोल भर रहा था इतने में एक बंदा आया और वो गाड़ी का शीशा साफ करने लगा। उसी टाइम मैंने उसको बोला कि मेरी गाड़ी को टच मत कर, दूर हो जा कार से। और उसी टाइम उस बंदे ने कहा कि नहीं मैंने तेरी गाड़ी का शीशा साफ कर दिया, पैसे देने पड़ेंगे तुझे। मैं बोला भाई काय के पैसे, अभी तो तू आया है और किसने बोला था तेरे को साफ करने को। ये देखो क्या जूता यहाँ पे टंगाया हुआ है। उसके बाद उस बंदे ने क्या करा, जब मैं गाड़ी के अंदर बैठ गया तो वो मेरी गाड़ी के सामने खड़ा हो गया और कह रहा कि दस डॉलर देने ही पड़ेंगे, मैंने गाड़ी को साफ किया है। फिर मेरे को ऐसा गुस्सा आया, मैं गाड़ी से बाहर आया, मैं बोला रुक तेरे को मैं दस डॉलर नहीं तेरे को सौ डॉलर देता हूँ। मैंने उसके ऊपर इतना बुरे गुस्से में चिल्लाया कि वहाँ पे सब लोग देखने लग गए। इतने में वो बंदा डर के और भाग गया वहाँ से। तो मैं ये आप लोग को बता रहा हूँ, ये यहाँ पे जितने भी लोग होते हैं ना, इस तरीके की लोकेशंस वगैरह होती हैं, तो ये इस तरीके के लोग हैं, पता नहीं होता ये लोग क्या शरीफ हैं, बदमाश हैं, इनमें से कोई ड्रग्स बेच रहा है, कोई होमलेस भी है, बट ज़्यादातर लोग इन्हीं के अंदर मिलके ना ड्रग्स वगैरह बेच रहे होते हैं। गाड़ियाँ आती हैं और ये गाड़ियों वालों को ड्रग्स वगैरह बेचते रहते हैं। और इसके आसपास के एरिया में जितने भी आप स्टोर देखोगे ना, ये देखो जेल जैसे स्टोर बनाने पड़ते हैं इन बेचारों को, दुकानदारों को।
और अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे बहुत तगड़ा सीन चल रहा है। अभी आप लोगों को बताता हूँ क्या चल रहा है यहाँ पे। ये जो आप देख रहे हो ये गोरे वाला बंदा और अभी काले वाला बंदा उस तरफ को भाग गया है। तो ये गोरे वाला बंदा यहाँ पे कुछ सामान बेच रहा है। अभी दो बंदे इससे पहले लेके गए हैं। तो अभी वो काले बंदे ने आके इसको बोला कि कोई गाड़ी में बैठा हुआ है, मेरी बात कर रहे हैं कि कोई गाड़ी में बैठा हुआ है और वो वीडियो बना रहा है हमारी। ये देखो अब ये जाते समय भी इसको कुछ ना कुछ ऐसे बोल के जाएगा। ये देखो कुछ बोल के चली गई है पीछे से, और ये बंदा अब ऐसे नॉर्मल ड्रिंक पी रहा है। अब ऐसे दिखाने की कोशिश कर रहा है जैसे तो यहाँ पे कुछ नहीं चल रहा है, सब कुछ नॉर्मल है। उसकी पूरी साइकिल पे देखो, ये देखो मेरे को फिंगर दिखाई इस बंदे ने, देखा आप लोगों ने। अब देखो मेरे को देख रहा है पीछे की तरफ में, बेटा मैं नहीं जाने वाला यहाँ से, अब तेरे को ही निकलना पड़ेगा। इस बंदे को डर लग रहा है कि भैया वो सोच रहा है कि शायद ये जो गाड़ी में बंदा बैठा है पुलिस वाला हो सकता है, तो वो इस वजह से अभी ये देखो यहाँ से निकलेगा। इसको लग रहा है कि वीडियो बना रहा है, सब रिकॉर्ड कर रहा है, तो पुलिस वाला ही पाएगा ये पक्का। जा भाई और कहीं जाके बेच। ये देखो इस तरीके के एरिया के अंदर ऐसे पूरा जेल वाले आपको मिलेंगे, जो ग्रोसरी स्टोर होंगे सब जाली वाली लगा रखी होगी। इन लोगों ने जीना हराम कर रखा है यहाँ पे इन लोगों का, बेचारों का। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ जो क्राइम हिल एरिया है ना, मैं वहाँ पे आ गया हूँ। ये जो आप अपार्टमेंट देख रहे हैं राइट साइड में, अभी इनके बारे में बताता हूँ। पर उससे पहले अभी मैं इन लोगों के बारे में बताता हूँ जो मैं आप लोगों को दिखा रहा था, जो ये ड्रगी वगैरह होते हैं। इनसे क्या करना है आप लोगों को, कभी भी आप यहाँ पे आते हो या अगर आपके सामने आ जाते हैं, आपको कुछ बोल रहे होते हैं, इनको रिप्लाई मत करो, ना इनकी तरफ देखो। आप ऐसे जा रहे हो तो वहाँ से चले जाओ। बट अगर ये बंदे आपको कुछ हाथ लगाने लगे या आपकी चीज़ों को तोड़फोड़ करने लगे तो उस टाइम आपको इनको सामने बहुत गुस्से में आना है और इनको गुस्से में चिल्ला के बोलना है और बोलना है सीधा मैं अभी पुलिस को बुला रहा हूँ। फिर देखना है बंदे कितनी जल्दी भाग जाते हैं। उस टाइम इनसे डरना नहीं है और उससे पहले कभी इनकी तरफ देखो मत, कुछ भी मत बोलो, जो भी ये बोल रहे हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब ये जो आप अपार्टमेंट देख रहे हैं, ये अपार्टमेंट और इसके आसपास का जो एरिया है, इधर बोला जाता है ये है क्राइम हिल। ये बिल्डिंग देख रहे हो पूरी बंद की हुई है, ये बिल्डिंगों को जला दिया गया है बंदों ने अंदर से। यहाँ पे तीन बिल्डिंग है वो जला दी गई हैं, वो अभी आप लोगों को बताता हूँ कैसे जलाई हैं। फिलहाल देखो सामने गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। इस अपार्टमेंट के अंदर मोर देन मतलब आप लगा लो चार सौ पाँच सौ अपार्टमेंट होंगे, उसमें से रहने वाले बंदे यहाँ पे मुश्किल से आपको दिखेंगे पचास साठ बंदे यहाँ पे रह रहे होंगे बस। बाकी बंदे यहाँ रहना ही नहीं चाहते। और ये जो अपार्टमेंट है यहाँ पे सबसे सस्ता मिलता है। अगर आपको दूसरी जगह हज़ार डॉलर का मिलेगा तो यहाँ छः सौ डॉलर में आपको रूम मिल जाएगा। मगर उसके बावजूद यहाँ कोई आके नहीं रहना चाहता, क्योंकि यहाँ पे मोस्टली ड्रगी पीपल रहते हैं और वो रात को इतना उनको पता नहीं जो भी हो जाता है, कभी कभार उनकी किसी से लड़ाई होगी तो वो बिल्डिंग ही जला देते हैं पूरी। ऐसे कर करके उन बंदों ने यहाँ तीन बिल्डिंग जला दी हैं। और हमेशा ये जो यहाँ पे है ना एरिया न्यूज़ में ही रहता है कि पुलिस वाले यहीं पर ही खड़े रहते हैं। इसी के कारण मतलब आपको हंसी भी आएगी, इसी अपार्टमेंट के सामने अभी आप लोगों को दिखाऊंगा पुलिस स्टेशन बनाना पड़ गया उन लोगों को कि भैया इन बंदों को सुधारने के लिए पुलिस स्टेशन इसी के बाहर ही होना चाहिए। अभी आप लोगों को दिखाता हूँ मैं पुलिस स्टेशन।
और इस तरीके के एरिया में आपको बहुत अच्छे लोग भी रहते हुए दिख जाएंगे, जो फैमिली वाले हैं, जिनको क्राइम वगैरह से कोई लेना देना ही नहीं होता, बट उनके पास इतने ज़्यादा पैसे नहीं होते कि अच्छी जगह रह सके जाके, तो वो बेचारे यहाँ पे आ जाते हैं कि चलो सस्ता है, यहाँ पे आ जाते हैं। और कुछ लोग जैसे नए नए मूव होते हैं ओरलैंडो के अंदर, उन लोगों को आइडिया नहीं होता, वो सोचते हैं चलो यहाँ पे रहते हैं, फिर धीरे धीरे पता चलता है। बट आप कभी भी यहाँ अमेरिका में आते हो तो सब कुछ ऑनलाइन होता है, आप ऑनलाइन देख सकते हो। हर अमेरिका की जितनी भी बड़ी बड़ी सिटी होती है, उस सिटी के अंदर कोई ना कोई एरिया ऐसा होता है जो बैड एरिया होता है, सबसे ज़्यादा क्राइम होता है। जैसे मेरे यहाँ पे यहाँ पर है, ऐसे ही आपको न्यूयॉर्क में, एल ए में, शिकागो में, हर जगह पे दिख जाएगा, जिसको ज़्यादातर नाम पे हुड हुड बोलते हैं यहाँ पे कि ये भैया अपना हुड है यहाँ पे, ये है, तो वो आपको लोगों को पता चल जाएगा। और ऑनलाइन सब रिसर्च करोगे तो पूरा डाटा आ जाता है कि कौन सा एरिया में ज़्यादा क्राइम है, तो उस एरिया में मत लो आप। तो जब आप यहाँ अमेरिका में आ रहे हो तो उससे पहले बहुत रिसर्च करके आओ अगर रहने आ रहे हो। ये नहीं है कि भैया ऐसे ही आ गए और सस्ते के चक्कर में इस तरीके के अपार्टमेंट्स में रह रहे हो जहाँ पे पता नहीं है कल को कोई आपके नीचे रहता है वो आग लगा दे और आपको <laughs> मतलब खिड़की से कूदना पड़े। ये देखो, ये पुलिस स्टेशन बनाया हुआ है इसी अपार्टमेंट के बाहर में। मतलब कि पुलिस वालों को बेचारे इतने परेशान हो गए कि उन्हें यहीं पर ही पुलिस स्टेशन बनाना पड़ गया।
तो अब मैं आ गया हूँ घर पे। अब हम लोग आराम से बात करते हैं जो आज मैंने आप लोग को बैड एरिया दिखाया है उसके बारे में, और जो अमेरिका में हंगामे चल रहे हैं उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। पहले बात करते हैं जो बैड एरिया आप लोग को दिखाया है। जो आज जो आप लोगों ने एरिया देखा है, ये एरिया था ओरलैंडो फ्लोरिडा का। ऐसे ही आप अमेरिका में अगर कहीं पे भी बड़ी बड़ी सिटी में जाते हैं तो आपको इस तरीके के बैड एरिया देखने को मिलेंगे। न्यूयॉर्क, शिकागो, एल ए, कहीं पे भी जाओगे आपको आराम से मिल जाएंगे। छोटी छोटी सिटी में जाओगे वहां पे बहुत ही कम होता है चांस इस तरीके के बैड एरिया हो, ठीक है। अब ये आपके दिमाग में आ रहा होगा यार ये जो बैड एरिया था ये कितने बड़े, मतलब पूरा अमेरिका में ही है क्या, मतलब कितना बड़ा एरिया होता है। तो मैं अब आप लोग को एक आइडिया देता हूँ, उससे आप लोग को समझ आ जाएगा। मान लो यार दिल्ली जैसे सिटी है वो कितनी बड़ी है, मान लो दिल्ली है जो वो ओरलैंडो जितनी बड़ी है। अब दिल्ली के अंदर कनाट प्लेस कितना छोटा है, तो ये कनाट प्लेस जितना एरिया था वो ही बैड एरिया होता है। आप कहीं कहीं पे भी जाओगे ना बड़ी बड़ी सिटी में, न्यूयॉर्क वगैरह में, तो आप देखोगे जो बैड एरिया होगा बहुत ही छोटा होगा। अगर मैं परसेंटेज में बात करूं तो सोच लो सौ में से सत्तानवे परसेंट तो बहुत ही ब्यूटीफुल और नाइस एरिया होता है। खाली दो से तीन परसेंट जो एक एरिया होगा ना, मतलब बिल्कुल छोटा सा एरिया, वो बैड एरिया होता है। वहां पे बहुत ज्यादा क्राइम वगैरह हो रहा होता है। फिर धीरे धीरे करके वो वहां पे भैया बोल देते हैं ये तो पूरा रेड जोन एरिया है, पूरा क्राइम एरिया। और इस तरीके के एरिया की जो डिटेल है ना आपको बड़ी ईजिली आपको ऑनलाइन मिल जाती है। किसी भी सिटी में अगर आप सर्च करोगे ना कि भैया न्यूयॉर्क में बैड एरिया कौन सा है, आप लोग को गूगल पे ही सब चीजें मिल जाएंगी, ठीक है। और जैसे इस तरीके के जो बैड एरिया होते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वहां पे सारे जितने भी लोग रहने वाले हैं वो सभी लोग बुरे हैं, नहीं। वहां पे यार फैमिली भी रह रहे होते हैं, बहुत अच्छे लोग भी रह रहे होते हैं। जो लोग ज्यादा पैसे नहीं कमा पाते, बेचारे थोड़े गरीब होते हैं, वो मजबूरन वहां पे रह रहे होते हैं। जैसे ही वो अपना थोड़ा पैसा कमाते हैं फिर वो वहां से निकल जाते हैं। तो ये चक्कर होता है, थोड़े बहुत बुरे लोगों की वजह से वो उस एरिया को बैड एरिया बोल दिया जाता है। एनीवे anyway, ये तो बात थी बैड एरिया की, आप लोगों को समझ आ गया होगा सब चीजें देखने में। अब हम लोग बात करते हैं ये जो अमेरिका में इतना ज्यादा हंगामा हो रहा है कि उसमें भैया नया क्या चल रहा है। आजकल आप लोग देख रहे होंगे न्यूज में बता रहे हैं कि पूरी दुनिया के अंदर लोग सड़कों पे उतर आए हैं। ठीक है, आप यू के में लंदन में चले जाओ, वहां पे भी बहुत हजारों लाखों की संख्या में लोग उतर आए हैं। यूरोप में तो पता नहीं कितने लाखों लोग उतरे हुए हैं सड़कों पे। ऑस्ट्रेलिया हो गया, कनाडा हो गया, कनाडा में बड़ी बड़ी सिटी में सब जगह पे लोग आ गए हैं, सड़कों पे उतर आए हैं। और कनाडा में तो जो उनका प्राइम मिनिस्टर है जस्टिन भैया, वो भी आज की न्यूज में दिखा रहे हैं कि वो बंदा भी भैया सड़क पे आया प्राइम प्राइम मिनिस्टर, और उसने दिखाया कि भैया वो जो है प्रोटेस्टर के साथ है, जितने लोग भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं उन लोगों का साथ दे रहे हैं। और उनके हाथ में आज टी शर्ट थी, उस पर लिखा हुआ था ब्लैक लिव्स मैटर। तो मैं आप लोगों को ये बताऊंगा ये जो चीजें चल रही हैं ये बिल्कुल सही चल रही हैं और लोगों को प्रोटेस्ट करना चाहिए कि ये जो रेसिज्म है ये खत्म होना चाहिए दुनिया से। ठीक है, इंडिया में भी बहुत अलग अलग तरीके का रेसिज्म होता है, होता है या नहीं होता है कमेंट करके बताओ। उसमें से एक सबसे बड़ा जो रेसिज्म है वो होता है हिंदू मुस्लिम का, और इसका जो फायदा उठाते हैं, जो पंगे करवाते हैं, वो सब राजनीति वाले बंदे होते हैं। वो अपनी राजनीति चलाने के लिए वो ऐसे ऐसे पंगे कराते हैं, अपने बंदों को ही भेज देते हैं। आप कभी भी नोटिस करना, चाहे कोई हिंदू है चाहे कोई मुस्लिम है, जिस जो भी बंदा अपनी फैमिली चला रहा होता है, शादी हो रखी होती है, बच्चे होते हैं, जिसकी भी फैमिली है, वो बंदे कभी भी नहीं जाते कुछ भी करने, वो बंदे कभी भी कुछ भी नहीं बोलते हैं। ये जितने भी पंगे करने वाले होते हैं ना, किसी ना किसी को किसी चीज से फायदा हो रहा होता है, वो लोग ही पंगे करते हैं। और फिर ये न्यूज वाले सब अटरम शटरम दिखाते हैं, उनको लोग पैसे देते हैं, वो वही चीज दिखाते हैं। तो यही मैं बोल रहा हूँ, हर तरीके का रेसिज्म हर जगह पे चल रहा है। तो इसीलिए जो लोग आज प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो लोग बहुत सही कर रहे हैं, मैं उनके बिल्कुल साथ में हूँ। अभी तो उनके साथ में भैया धीरे धीरे आप देखना ये हॉलीवुड बॉलीवुड ये सब आ जाएंगे। मैंने तो देखा है काफी सारे बॉलीवुड के बंदे, प्रियंका चोपड़ा हो गई है, और भी बहुत सारे बंदे हैं, हॉलीवुड के बहुत सारे बंदे हैं, यूट्यूबर्स बड़े बड़े लाइक केसी नाइस्टैट, वो भी डेली जाता है प्रोटेस्टर के साथ में प्रोटेस्ट करने के लिए। तो मैं बताऊंगा ये जो भी चीज चल रही है वो बिल्कुल सही चल रही है और उन लोगों का जो हक है उनको मिलना चाहिए। जो काले लोगों के साथ बहुत ज्यादा बुरा होता है यार। अगर जो यहाँ पे पुलिस वाले होते हैं ना, अगर वो रोकते हैं ना किसी जो सफेद बंदे हैं उनको रोकते हैं, या हम इंडियन लोगों को रोकते हैं, या चाइनीज लोग हैं उनको रोकते हैं, तो जब वो हम लोगों के पास आते हैं, कोई सफेद है इंडियन चाइनीज के पास आएंगे ना, जब पुलिस वाले रोकेंगे उसकी गाड़ी, तो वो आराम से आ जाते हैं, कुछ भी नहीं बोलेंगे, वो कहेंगे नॉर्मल दे दो। अगर वो देखेंगे ना कोई काला बंदा है तो वो सोचेंगे जरूर काले बंदे के पास गन है, जरूर काले बंदा कोई ड्रग्स बेच रहा है, तो उसकी आंखें पूरी गाड़ी को चेक करने लगेंगे, उसको गन दिखा देंगे। मतलब उनके साथ यार बहुत बुरा होता है। कभी कभार तो उनको ऐसे ही शूट भी कर देते हैं वो, और फिर बाद में बोलते हैं कि उसके पास कुछ था, हम लोगों ने डर के उसको मार दिया।
ऐसे ही उस बंदे के साथ हुआ था जो वो बंदा मरा था। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये जो चीजें भी अभी हो रही है ना, ये सब इसलिए लोग कर रहे हैं कि भैया रेसिज्म इतना ज्यादा दुनिया के अंदर बढ़ गया था। ये सिर्फ अमेरिका के अंदर नहीं, पूरे लोग पूरी दुनिया में इसलिए आ रहे हैं कि रेसिज्म बहुत ज्यादा बढ़ गया है। ठीक है, इंडिया के अंदर भी बहुत अलग अलग तरीके का रेसिज्म है, बट लोगों को लगता है मैं क्यों बोलूं यार, मेरे साथ तो कभी हुआ नहीं है, मैं क्यों बोलूं यार, मेरे साथ तो कभी हुआ नहीं है। तो जितनी भी जिसके पास जो पावर है ना उसको यूज करनी चाहिए, उस लोग बताना चाहिए कि भैया क्या चीज सही है क्या चीज गलत है। मैं तो बिल्कुल नहीं डरता, मैंने आपको पिछली दो वीडियो में भी बोला था जब भी कि हाँ बिल्कुल मैं इन लोगों के साथ हूँ, और आज भी मैं बोल रहा हूँ हाँ बिल्कुल मैं इन लोगों के साथ हूँ। ठीक है, इसमें एक चीज गलत हो रही है, वो थी गलत जो भी उन्होंने लूटपाट की है वो बिल्कुल उन लोगों को नहीं करनी चाहिए थी, मैं उसके खिलाफ हूँ। उसके सिवाय वो लोग बाकी जो भी चीजें की हैं वो बिल्कुल उन्हें करना चाहिए था। पीसफुल प्रोटेस्ट पूरी दुनिया के अंदर उन्हें करना चाहिए था कि आने वाली जो हमारी जनरेशन है वो ये ना बोले कौन गोरा है कौन काला है कौन हिंदू है कौन मुस्लिम है सिख है क्रिश्चियन है। सबसे पहले उनको यही देखना चाहिए कि भैया हाँ इस दुनिया के अंदर आए हैं तो इंसान है और हर इंसान की वैल्यू होनी चाहिए। अगर ऐसा हो जाता ना तो ये जो राजनीति वाले बंदे हैं ये भी कभी अपनी अपनी राजनीति नहीं खेल पाते, और ये जो क्राइम वगैरह होते हैं ये भी सब बंद हो जाते धीरे धीरे, क्योंकि लोग सब एक दूसरे से इतना प्यार करते, रिस्पेक्ट करते, सब एक दूसरे की टेक केयर करते यार। बट वो नहीं चल रहा था इस दुनिया के अंदर। इस दुनिया के अंदर चेंज चाहिए था। पहले कोरोना वायरस चेंज लेके आया है, अब उसके बाद अब ये जो चेंज अभी चल रहा है, प्रोटेस्ट चल रहा है, ये चेंज लेके आएगा। तो धीरे धीरे देखना ये दुनिया कितनी बदलती है। ये दुनिया या तो खत्म ही हो जाएगी <laughs> या फिर इस दुनिया के अंदर ऐसा चेंज आएगा कि सब लोग खुश हो जाएंगे। ठीक है, धीरे धीरे बहुत चीजें चेंज हो रही हैं। आप कमेंट करके बताओ आपको क्या लगता है कि ये जब कोरोना वायरस और ये प्रोटेस्ट खत्म होएगा तो दुनिया कितनी बदलेगी, कमेंट करके आप लोग जरूर बताओ। तो चलो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही था। और हाँ, बहुत सारे लोग मेरे को यार कमेंट करते हैं कि यार आप क्या काम करते हो क्या नहीं करते हो वो बताओ। तो अगर आप मेरे को कमेंट करते हो तो मैं नेक्स्ट जो वीडियो है मैं वो बनाता हूँ कि मैं क्या करता हूँ या क्या नहीं करता हूँ, और आप लोग को अपना ऑफिस का मैं टूर भी देता हूँ। तो वो जरूर आप लोग कमेंट करना, तभी मैं वीडियो बनाऊंगा, नहीं तो नहीं बनाऊंगा भैया। ठीक है, तो चलो फिर मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो के साथ, जब भी बनाऊंगा मैं जरूर मिलेंगे। और तब तक के लिए जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ, believe in yourself, make your dreams come true. I love you दोस्तों, बाय।